Hello to all my dear students, my name is sumit rana। बच्चों, आप सभी का हमारे sumit rana B.Sc. classes में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोग यहाँ पर बैकग्राउंड में एक थंबनेल देख रहे होंगे, जो कि आप लोगों के लिए स्पेशली यहाँ पर ये कोर्स क्रिएट किया गया है। जितने भी हमारे बीएससी सेकेंड सेमेस्टर के उत्तर प्रदेश राज्य के जो छात्र छात्राएं हैं उनके लिए कोर्स बनाया गया है। इस कोर्स का मकसद ये है, लाइव क्लासेस के माध्यम से आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर जैसा लिखा हुआ है कि आपको लाइव क्लास यहाँ पर दी जाएगी, पर डे लाइव क्लास यहाँ पर आपको मिलेगी, जिसमें हम जूलॉजी और बॉटनी दोनों को कवर कराएंगे। आप सभी लोगों को बता दूं कि ये कोर्स बनाने का मकसद क्या है। पहले मैं मकसद पे बात कर लेता हूं। कोर्स बनाने का मेन उद्देश्य बच्चों यही है हमारा कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो हमारे ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं या ऐसी जगहों पर रहते हैं जहां पर अच्छी कोचिंग की व्यवस्था ही नहीं है, या अगर है भी तो बहुत ज़्यादा हाई अमाउंट वहां पर लिया जाता है, जिस कारण हमारे जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो पढ़ नहीं पाते हैं और बीएससी में उनका बहुत कम मार्किंग रहता है, बहुत कम मार्क्स ला पाते हैं और उनका अच्छा डेवलपमेंट भी नहीं हो पाता है। कहीं-कहीं पर कुछ बच्चे पढ़ भी लेते हैं, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, मैं उन बच्चों की बात कर रहा हूं जो पढ़ नहीं पाते हैं, और मैं उन बच्चों की बात कर रहा हूं कि जो बच्चे ऐसी कोचिंग्स में जाकर के पढ़ रहे हैं जहां पर सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाया जाता है। अच्छी बात है, आप अच्छे एग्जाम में नंबर लेकर के आएंगे, लेकिन उससे कोई फायदा नहीं है। आप सभी को पता है कि अब जो मेरिट वाला मामला था वो खत्म हो गया है, कब का खत्म हो गया, कई साल हो गए उसको। तो अब नंबर के ऊपर डिपेंड नहीं होता है, आप फर्स्ट डिवीजन है, सेकंड डिवीजन है, थर्ड डिवीजन है, डजेंट मैटर। मैटर करता है कि आपका स्किल्स कितना अच्छा है, आप कितना जानकारी रखते हैं अपने विषय में, आपको क्या पता है अपने बारे में और अपने विषय के बारे में, मैटर ये करता है। तो हम सभी ये जानते हैं कि जो हमारे उत्तर प्रदेश राज्य में जो नई शिक्षा नीति लागू की गई थी उसके आधार पर जो कोर्स बनाया गया है उसमें सेकेंड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर, यानी कि जो तीन सेमेस्टर का एक पैरेलल चल रहा है, यानी तीन सेमेस्टर ऐसे होंगे जो थ्योरेटिकल बेस्ड होंगे और तीन सेमेस्टर ऐसे होंगे जिनका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछा जाएगा। कहीं-कहीं पर ऐसा भी है कि सेकेंड सेमेस्टर में हो सकता है थ्योरेटिकल बेस्ड क्वेश्चन भी आए, आपके यहाँ थ्योरी वाले क्वेश्चन पूछे जाते हो, क्वेश्चन आता हो उसमें आपको थ्योरी लिखनी होती हो। कहीं-कहीं की हम मैं बात कर रहा हूँ उत्तर प्रदेश में ही, लेकिन अधिकतर अ, हमारे स्टेट में अ, अगर देखा जाए तो डिस्ट्रिक्ट्स में जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं वो सारी की सारी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को करवाती हैं। अब बात यहां पर यह आती है कि आपको अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पढ़ना है या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करना है तो उसके लिए आप सबको पता है कि एक क्वेश्चन होता है, उसके चार ऑप्शन होते हैं, उसमें से एक सही आंसर होता है। अब उस एक सही आंसर को या तो आपके पास में इतना पावर हो, स्किल्स हो, इतना दिमाग हो, इतना रट्टा मारने की पावर हो कि आप हर एक क्वेश्चन को रट लें, और कहीं से भी कोई क्वेश्चन आ सकता है। करीबन 500 क्वेश्चन में से आपको मात्र 100 या 150 क्वेश्चन करने के लिए, 200 क्वेश्चन करने के लिए आएगा। तो क्या 500 क्वेश्चन में 200 क्वेश्चन वो फंसेंगे ही फंसेंगे, इसकी भी कोई गारंटी नहीं है, है ना। तो सही तरीका क्या है बहुविकल्पी प्रश्न को हल करने का, कि जब आप किसी एक टॉपिक को या किसी एक कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लेते हैं, जैसे मान लीजिए मैं एक उदाहरण देता हूं आप लोगों को कि एक चैप्टर है, फंगस का ही हम ले लेते हैं चैप्टर, ठीक है, कवकों का ही हम पूरा बात करते हैं, या हम जिम्नोस्पर्म्स की बात कर लेते हैं, या हम ह्यूमन फिजियोलॉजी की बात करते हैं, जो कि आपके मैं सिलेबस की बात कर रहा हूं, ह्यूमन फिजियोलॉजी की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो जब तक आप पढ़ेंगे नहीं कायदे से तब तक आप उसका आंसर नहीं निकाल पाएंगे। जैसे ह्यूमन एनाटॉमी में मैं हार्ट की बात कर लेता हूं, क्वेश्चन अगर आपसे ये पूछा जाए कि ह्यूमन हार्ट कहां पर लोकेटेड होता है, तो आप रट के जाओगे क्या ह्यूमन हार्ट कहां लोकेटेड है, किस जगह पे है, राइट साइड में है कि लेफ्ट साइड में है, अगर जहां पर लोकेटेड है तो वो एरिया कौन सा बोला जाता है, क्या ये सब रटना पड़ेगा? नहीं, आपको पॉइंट टू पॉइंट इन चीजों को, इन कॉन्सेप्ट को, इन टॉपिक्स को समझना पड़ेगा। जब आप अच्छे से समझ लेंगे तब क्वेश्चन कहीं से भी उठा दिया जाए या कहीं से भी पूछ दिया जाए, आप चुटकियों में उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो मेरा मकसद सिर्फ ये कोर्स बनाने का यही है कि आपको मैं सिर्फ यहां पर एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, बल्कि जितनी भी यूनिट आपकी यहां पर है उन सभी यूनिट को हम कराएंगे डिटेल्ड में। यानी एक यूनिट जो आपकी यहां पर है उस यूनिट का जो थ्योरेटिकल पोर्शन है वो करवाएंगे, और उस थ्योरेटिकल पोर्शन के साथ साथ जो उस यूनिट से रिलेटेड आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको भी हम सॉल्व कराएंगे। यानी हर यूनिट को कंप्लीट करने के बाद में उस यूनिट से रिलेटेड जितने भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बन सकते हैं उनको हम यहां पर सॉल्व करेंगे। तो इस तरीके से हमारी ये बहुत अच्छे तरीके से एक प्रिपरेशन चलेगी, पहली बात। दूसरी बात, ये कोर्स उन सभी बच्चों के लिए है जो बच्चों का अमाउंट बहुत कम है या उनकी स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। आज की डेट में सभी की स्थिति अच्छी है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छी मैं इसलिए कह रहा हूं कि जिनकी कतई अच्छी नहीं तो, तो बेचारे पढ़ ही नहीं पाते हैं, लेकिन जो पढ़ रहे हैं तो उनकी तो इतनी स्थिति है कि वो फीस दे सकते हैं। बहुत हाई अमाउंट नहीं दे सकते, कोई बात नहीं, आप कोटा वोटा में जाकर के ये मेडिकल की प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं जहां पर हम आपसे लाखों रुपए मांग रहे हैं, नहीं, आपसे लाख डेढ़ लाख नहीं, आपसे मात्र आपकी पॉकेट मनी मांग रहे हैं। और उस पॉकेट मनी के द्वारा या उस पॉकेट मनी देने के बाद में आपको सात महीने की वैलिडिटी के साथ में पूरा पैकेज मिल जाएगा। और ये उन बच्चों के लिए खासकर है जो बच्चे ग्रामीण क्षेत्र से हैं या जिन बच्चों को अच्छी कोचिंग नहीं मिल पा रही है, उनके लिए हम कोर्स यहां पर लेकर के आए। बहुत डिमांडिंग था, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे सर लाइव लेकर के आइए। पिछले कुछ सत्र से मैं लाइव लाने का प्रयास कर रहा हूं, लेकिन आप लोगों को मैं लाइव नहीं पढ़ा पाता, मैं एक्सेप्ट कर रहा हूं, ठीक है। कारण क्या था, मैं उस कारण पे पहले बात करता हूं। कारण ये था कि जब मैं लाइव लेने की बात करता हूं तो इतना ज्यादा सिलेबस होता है आप लोगों का कि उस सिलेबस को ही कंप्लीट कराने में पूरा समय निकल जाता है, फिर लाइव आने का टाइम ही नहीं मिलता, समझ रहे हैं? तो पहले सिलेबस को कंप्लीट कराएं कि लाइव आकर के आपको पढ़ाएं। अभी हमारे पास में क्या है कि सारा सिलेबस कंप्लीट हो गया है, अब हमें लाइव आकर के आपको पूरे सिलेबस को रिवाइज एक तरीके से करना है, पढ़ाना है और उस पूरे सिलेबस को पढ़ा करके उसके एमसीक्यूज को अच्छे से सॉल्व कराना है। और यहीं पर जैसे कि आप देख रहे हैं डिजिटल बोर्ड के माध्यम से ही अब यहां पर आपकी क्लासेस लगेंगी। हम यहां पर जिस तरीके से ऑफलाइन बैचेस आपके रहते हैं, आपके सर या मैम आप लोग को जिस तरीके से पढ़ाते हैं, आपको थ्योरेटिकल बेस्ड क्वेश्चंस लिखाते हैं, आपको थ्योरी लिखाई जाती है, फिर उसके टेस्ट होते हैं, फिर उसकी प्रिपरेशन कराई जाती है, बिल्कुल उसी तरीके से हम लोग यहाँ पर रेगुलर बेसिस पर जूलॉजी और बॉटनी की सेकेंड सेमेस्टर की क्लासेस करेंगे। ठीक है, अब थोड़ी सी मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं यहां पर कि जो बैच यहां पर आप लोगों का है, इस बैच में खास बात यह है कि जितने भी बच्चे हैं वो सब यहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, जो हमारे सेकेंड सेमेस्टर के हैं, चाहे वो उत्तर प्रदेश के किसी भी डिस्ट्रिक्ट से हैं, वो ज्वाइन कर सकते हैं। आपका सिलेबस बस मैच करता हो, सिलेबस मैंने कोर्स में डाल दिया है। तीसरी सबसे महत्वपूर्ण आप लोगों को इंपॉर्टेंट अपडेट ये देनी है भाई कि जिस तरीके से मैंने एक वादा किया था आप सभी बच्चों से कि हर एक सेमेस्टर की जो पहली यूनिट होगी वो मैं आपके YouTube channel Sumit Rana BSc classes के ऊपर फ्री में अवेलेबल कराऊंगा, और वो मैंने वादा पूरा भी किया। अभी कुछ सेमेस्टर्स बाकी हैं, उनकी मैं पहली यूनिट अपलोड करने वाला हूं, लाइव आकर के ही वहां पर पढ़ा दूंगा, वो सब आ जाएंगी। लेकिन बाकी की जो यूनिट्स है वो आपके हमारे एप्लीकेशन पे मिलेंगी। अब यहां पर मैं आपको बता दूं कि यूट्यूब के ऊपर जो वीडियोस मैंने पढ़ाई हैं वो ओल्ड फैशनेबल हो चुकी हैं, पुरानी हो चुकी हैं, है ना, आप लोग समझ रहे हैं। अब अगर आपको वही यूनिट मैं एप्लीकेशन के ऊपर फ्री में पढ़ाऊं तो क्या दिक्कत है? नहीं ना। समझिए, जो पहली यूनिट होगी, जैसे कि जितने भी आप लोग हैं अभी तक अगर आप लोगों ने हमारे एप्लीकेशन को लोड नहीं किया तो कर लो, क्योंकि हर एक सेमेस्टर की पहली यूनिट जो लाइव क्लासेस के माध्यम से हम यहां पर आप लोगों तक पहुंचाएंगे, उसकी पहली यूनिट एकदम मुफ्त होगी, एकदम फ्री होगी, इसका कोई भी चार्ज आपसे नहीं पड़ेगा। ये आपके जो प्रीमियम बैच होगा या जो लाइव वाला कोर्स, एक लाइव कोर्स का सेक्शन है, उस सेक्शन में आप जाकर के देखेंगे तो वहां पर आप जैसे व्यू कोर्स पे क्लिक करोगे तो सारी क्लासेस शेड्यूल फॉर्म में आपको मिल जाएंगी जब जब चलेंगी। फिलहाल तो हम 15 या 16 फरवरी से, फरवरी में बैच स्टार्ट करेंगे, 15 फरवरी से हमारा बैच स्टार्ट होगा, या थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, ठीक है, लेकिन एग्जैक्ट डेट हमने 15 तारीख ही रखी है। कोई दिक्कत अगर हो गई तो कोई बात नहीं, लेकिन 15 तारीख से हमारे बैचेस स्टार्ट हैं और 15 तारीख से आपकी पहली यूनिट जूलॉजी और बॉटनी की फ्री में एप्लीकेशन के ऊपर ही लाइव क्लासेस के माध्यम से पढ़ाई जाएगी। तो आपको यह भी एक ट्रस्ट हो जाएगा कि हाँ, जिस तरीके से सर पढ़ा रहे हैं वो मेथड आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है। पहली यूनिट पढ़ने के बाद में आप आसानी से कोर्स को परचेस करेंगे, मुझे अच्छे से पता है। कारण क्योंकि मैं यहां पर आपको अच्छे से पढ़ाऊंगा और पढ़ा करके जिस मैं आपके नोट्स बनवाऊंगा यार, आप ये समझिएगा कि आप अपने घर में नहीं, हमारी क्लास में बैठे हैं, हमारी कोचिंग क्लास में, तब आप अच्छे से पढ़ पाएंगे। और आपके जो डाउट रहेंगे, जैसे मान लीजिए कोई क्वेश्चन मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, कोई टॉपिक पढ़ा रहा हूँ, उससे रिलेटेड कोई आपका डाउट है तो आप कमेंट करो, मैं उस कमेंट को रीड करूंगा और आपको समय रहते बिल्कुल उस कमेंट्स का या जो भी क्वेश्चन आपका रहेगा सिलेबस से रिलेटेड उसका सोल्यूशन भी यहाँ पर दूंगा, ठीक है। अब जो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि कोर्स जो मैंने यहाँ बनाया है इसमें खास बात यह लिखी है कि इस कोर्स में आपके बीएससी फर्स्ट ईयर के सेकेंड सेमेस्टर की जूलॉजी और बॉटनी को कराया जाएगा, ठीक है। पहली बात, इस बात को याद रखिएगा, कौन से सेमेस्टर के, बीएससी फर्स्ट ईयर के सेकेंड सेमेस्टर, यानी कि जो बीएससी फर्स्ट ईयर का सेकेंड सेमेस्टर, आप लोग सेकेंड सेमेस्टर में आगे होंगे, जो बच्चे एग्जाम दे के आए हैं फर्स्ट सेमेस्टर में वो सेकेंड सेमेस्टर में आगे होंगे, उनके लिए है। और आप लोगों ने अभी तक अगर कोर्स को एनरोल नहीं किया तो कर लीजिए, फिलहाल तो अभी मत करिएगा, आप आइए पहले पढ़िए फिर उसके बाद में एनरोल करिए, ठीक है। तो एप्लीकेशन के ऊपर ही आपकी लाइव क्लास यहां पर रहेगी पहली यूनिट की, यूट्यूब के ऊपर पूरी पड़ी हुई है, आप प्लेलिस्ट पे जाइए पूरी क्लास आपको मिलेगी। लेकिन अगर आपको न्यू और अपडेटेड क्लास पढ़नी है तो आपको हमारा एप्लीकेशन लोड करना पड़ेगा, sumit rana B S C classes, उसी के ऊपर ही आपको लाइव क्लास का जो एक यहां पर एप्लीकेशन के ऊपर बॉक्स बना होगा उस पर क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे कोर्स आ जाएगा, व्यू कोर्स पे क्लिक करिएगा, वहां पर आपको जूलॉजी और बॉटनी की पहली यूनिट की लाइव क्लासेस 15 तारीख से मिलना शुरू हो जाएंगी। तो एप्लीकेशन लोड नहीं किया तो कर लीजिए, ठीक है। दूसरी बात, ये सात महीने की वैलिडिटी के साथ में रहेगा और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो सेकेंड सेमेस्टर के एग्जाम होने वाले हैं वो बहुविकल्पी होंगे, लेकिन हम बहुविकल्पी रूप से यहां पर आपको पढ़ाएंगे, लेकिन हर यूनिट को पहले डिटेल में पढ़ाने के बाद में, ठीक है। फिर उसके बाद में यहां पर मैंने जूलॉजी का जो आपका टाइटल है कोर्स का वो है बायोकेमिस्ट्री एंड फिजियोलॉजी, इसमें बायोकेमिस्ट्री फिजियोलॉजी पढ़नी है, इसमें आठ यूनिट आपको पढ़नी है, जिसमें पहली यूनिट हमारी structure and function of biomolecules है, दूसरी यूनिट है enzyme actions and regulation, enzyme किस तरीके से एक्शन करता है, किस तरीके से रेगुलेट करता है उसको समझना है। Metabolism of carbohydrate and lipid, lipid और कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म, इसको तोड़ने तोड़ेंगे हम लोग। डाइजेशन एंड रेस्पिरेशन को समझना है, छठी यूनिट में सर्कुलेशन एंड एक्सक्रीशन को देखना है, सातवीं यूनिट में nervous system and endocrine system दोनों को पढ़ना है, और आठवीं यूनिट में मस्कुलर सिस्टम के बारे में समझना है। और इन सभी टॉपिक को, इन सभी यूनिट्स को पढ़ने के बाद में हर एक यूनिट के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, ठीक है। उसके बाद में बॉटनी का जो टाइटल यहां पर है कोर्स का वो है आर्किगोनिएट्स एंड प्लांट आर्किटेक्चर, ठीक है, जिसमें हम लोग पहली यूनिट में इंट्रोडक्शन एंड आर्कीगोनिएट्स एंड ब्रायोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स के और आर्कीगोनिएट्स के इंट्रोडक्शंस के बारे में बात करेंगे। टेरिडोफाइट को डिटेल में समझेंगे, ब्रायोफाइट को डिटेल में समझेंगे, इसमें बहुत सारे आपके सदस्य रखेंगे, उनको पढ़ेंगे। फिर उसके बाद में पैलियो बॉटनी है। पैलियो बॉटनी में आपको जीवाश्म विज्ञान के बारे में पढ़ना है पूरा, यानी कि जितने भी फॉसिल्स हैं या जो विलुप्त हो चुकी हैं स्पीसीज, ठीक है, या जो स्पीसीज खत्म होने वाली है उन स्पीसीज के बारे में पढ़ना है। पांचवी यूनिट हमारी जो रहेगी वो एंजियोस्पर्मिक प्लांट के ऊपर रहेगी और एंजियोस्पर्म्स में आप लोगों को यहाँ पर स्टेम, रूट, लीफ का मॉर्फोलॉजी पढ़ना है, फ्लावर और इनफ्लोरेसेंस के बारे में समझना है। प्लांट एनाटॉमी में हम लोग यहाँ पर टिश्यू के बारे में डिस्कस करेंगे, पूरा एनाटॉमी यहाँ पर देखेंगे। फिर उसके बाद में सातवीं यूनिट में रिप्रोडक्टिव बॉटनी है, यहाँ पर हम लोग प्लांट्स में किस तरीके से रिप्रोडक्शन का प्रोसेस होता है वो देखेंगे। और आठवीं यूनिट हमारी है पैलिनोलॉजी, ठीक है, तो इसमें भी हम लोग पैलिनोलॉजी के अंतर्गत पॉलिन ग्रेन्स का पूरा सिस्टम यहाँ पर समझेंगे और आठों यूनिट को देखने के बाद में उनके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे, ठीक है। अच्छा, कुछ खास बात भी यहां पर मैंने लिखी है कि अब बीएससी में आपको रटना नहीं है बल्कि आसानी से समझना है। क्यों समझना है भाई, क्यों समझना है? तो मैंने एक पॉजिटिव थॉट यहां पर डाला है आप सभी के लिए कि दुनिया का हर शौक पाला नहीं जाता, दुनिया का हर शौक पाला नहीं जाता, कांच के खिलौनों को कभी उछाला नहीं जाता, मेहनत करने से हर मुश्किल हो जाती है आसान। याद रखिएगा बच्चों, मेहनत करने से हर मुश्किल हो जाती है आसान, क्योंकि हर काम तकदीर पर टाला नहीं जाता। तो आप लोग इस बात से बिल्कुल भी निश्चिंत रहें। आप लोगों ने अगर इस बात को समय पे डाल दिया कि भाई मेरी किस्मत है, मैं तुक्का मार के आऊंगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में, तो भूल जाओ, कुछ नहीं सॉल्व होने वाला, कुछ भी हासिल नहीं होगा, ठीक है। तो बस मैं आप लोगों से बस इतना ही कहना चाहता हूं कि डरने की है क्या बात, जब sumit rana B.Sc. classes है आपके साथ, तो आप लोग आइए, जुड़िए। पहली यूनिट आप लोगों को हमारे एप्लीकेशन के ऊपर अपडेटेड फॉर्म में फ्री में मिलेगी, पूरी जूलॉजी और बॉटनी की। उसके बाद में आप हमारे कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। कोर्स में एनरोल करने का एक दो तरीका यहां पर मैं आपको बताऊंगा। एक तो तरीका ये है बच्चों कि अगर आपके पास में बहुत ज्यादा पॉकेट मनी नहीं है, आपके पास में अमाउंट नहीं है, तो आप तीन महीने का पैकेज हमारा ले सकते हैं। जैसे ही आप बाय now पे क्लिक करेंगे तो दो ऑप्शन चुनने के लिए आएंगे, एक तीन महीने का पैकेज होगा, एक सात महीने का पैकेज होगा। तीन महीने के पैकेज का प्राइस अलग है, आसानी से आप उसको पे करके इनरोल कर सकते हैं क्लास में, और सात महीने का पैकेज का प्राइस अलग है, उस पर क्लिक करेंगे तो आसानी से आप एनरोल कर, कर जाएंगे। तीन महीने का पैकेज का प्राइस मैं इसलिए रिकमेंड करूंगा उन बच्चों को जो लोग लेट जुड़ेंगे, जिनके एग्जाम तीन महीने बाद या चार महीने बाद है, तो उनके लिए भी यहां पर ये बनाया गया है, ठीक है। तो बस इतनी ही छोटी सी इंफॉर्मेशन आप लोगों को देनी थी। आइए ज्वाइन कीजिए क्लास के अंदर और फोड़ते हैं हम लोग बीएससी सेकेंड सेमेस्टर जबरदस्त तरीके से, पूरा का पूरा अच्छे से पढ़ते हैं। मिलते हैं क्लास में। तो जय हिंद, जय भारत।